हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे YouTube channel Shrisha visual art gallery में स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ UGC NET JRF visual art का सेकंड question paper july 2018 का part-2 डिस्कस करूंगी। इसके पहले मैंने पार्ट 1 बनाया था जिसमें 1 से 50 तक के क्वेश्चन थे और ये वाले पार्ट में 51 से लेकर 100 तक के क्वेश्चन कवर करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और मेरी वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। और मैंने पार्ट फर्स्ट की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है, आप वहां जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। 51 क्वेश्चन, पोस्टरों को उनके डिजाइनरों से सुमेलित करें। ए है उन्नीस सौ चौवन पिरेली पोस्टर, तो इसका राइट आंसर है टेस्टा अरमांडो। नेक्स्ट है अठारह सौ छियानवे Salon the Saint exhibition poster, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अल्फोंस मुंक। फिर नेक्स्ट है उन्नीस सौ इक्यासी Asian performing art institute poster, तो इसका हो जाएगा इक्को टोनाका। नेक्स्ट है उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ तेईस title page of Bauhaus poster, तो इसका हो जाएगा एल महोली नागी। तो इसका राइट आंसर है फर्स्ट, यानी कि ए। ए का दूसरा, बी का पहला, सी का चौथा और डी का तीसरा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। फिफ्टी टू, फिफ्टी टू है रबड़ ब्लैंकेट, तो रबड़ ब्लैंकेट का है ऑफसेट प्रिंटिंग। फिर है चार्ट कपल डिवाइस, इसका है स्कैनर। डेप्थ ऑफ फील्ड, इसका है फोटोग्राफी। फिर है गिलोटिन ट्रिमर, तो इसका हो जाएगा पोस्ट प्रेस। तो इसका राइट आंसर है ए, यानी कि first is the right answer. Next question है मीनिंग ऑफ आर्ट। ये सारे जितने भी फिलोसफर हैं उनकी पुस्तकें हैं। तो मीनिंग ऑफ आर्ट ये है हर्बर्ट रीड का। फिर dance of Shiv Anand Kumar Swami. Art and experience तो ये है जॉन डीवी। फिर है feeling and form Susanne Langer. तो इसका राइट आंसर है सेकंड, पहले का तीसरा यानी कि ए का तीसरा, बी का दूसरा, सी का चौथा और डी का पहला। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी फोर, रीम्स कैथेड्रल, तो रीम्स कैथेड्रल है ये है गोथिक में। फिर है Colosseum Rome, school of Athens Raphael, the stone breaker Gustave Courbet. तो first is the right answer. Next question है फिफ्टी फाइव, मिनिमेलिज्म, मिनिमेलिज्म का है फ्रैंक स्टेला। फिर है एब्स्ट्रैक्ट पेंटिंग वेसिलिनी कैंडिंस्की। फिर है दादा मार्सेल दुसां, सरियलिज्म रेने मैग्रिट। तो राइट आंसर है थर्ड। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है 56, गोपुरम, गोपुरम का हो जाएगा मीनाक्षी मंदिर। फिर है स्फुमातो चित्रकला टेक्निक। फिर है पाइलान, पाइलान का हो जाएगा अटाला मस्जिद जौनपुर। फिर है ट्राईफोइल आर्क, ट्राईफोइल आर्क हो जाएगा मार्तंड सूर्य मंदिर। तो इसका राइट आंसर है फर्स्ट, पहले का चौथा, दूसरे का तीसरा, तीसरे का पहला यानी कि सी का पहला और डी का दूसरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 57, गुप्त काल। तो गुप्त काल का मिलान हो जाएगा सारनाथ पांचवी शताब्दी खड़े बुद्ध। फिर नेक्स्ट है कुषाण काल, कुषाण काल का है कटरा मथुरा में प्राप्त बैठा हुआ बुद्ध। फिर नेक्स्ट है शुंग काल, शुंग काल को हो जाएंगे पुष्यमित्र यानी कि भरहुत। फिर है मौर्य काल, तो मौर्य काल का हो जाएगा अशोक का सिंह शीर्ष स्तंभ भारत का राष्ट्रीय प्रतीक। तो इसका राइट आंसर है ए यानी कि फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है 58, सिंधु घाटी की सभ्यता, इनका मिलान हो जाएगा नर्तकी। फिर है गुप्त काल, दशावतार देवगढ़, खजुराहो का मंदिर, कंदरिया महादेव मंदिर। फिर है मौर्यकालीन मूर्तिकला दीदारगंज यक्षी। तो इसका राइट आंसर है फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन 59, दार्शनिक, दार्शनिक की हम बात करें तो दार्शनिक में हो जाएगा रोडिन। फिर है कंटिन्यूड इन स्पेस, तो कंटिन्यूड इन स्पेस का हो जाएगा बोचियोनी। फिर पोर्ट्रेट ऑफ मेडोमोसेलिस पोगानी, तो इसका हो जाएगा ब्रांकुसी। फिर है क्लाउड गेट, क्लाउड गेट का हो जाएगा अनीस कपूर। तो इसका राइट आंसर है फोर्थ, यानी कि ए का तीसरा, बी का पहला, सी का चौथा और डी का दूसरा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें 60 की, तो फ्लेक्विज मोल्ड इसका हो जाएगा मल्टीपल कास्टिंग के लिए, ये मल्टीपल कास्टिंग के लिए यूज़ होता है। फिर स्प्रूइंग, इसका यूज़ होता है मूवमेंट ऑफ मेटल के लिए। फिर है बर्न आउट, बर्न आउट का है रिमूवल ऑफ वैक्स। फिर वेस्ट मोल्ड, ये हो जाएगा मोल्डिंग फ्रॉम प्लास्टिक मीडियम। तो इसका राइट आंसर है फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है 61, ये कालक्रम करने के लिए है। तो इसका क्वेश्चन है, छापा चित्रण में निम्नलिखित कृतियों को सही कालक्रमानुसार चुनिए। तो इसका राइट आंसर है फोर्थ। सबसे पहले हो जाएगा प्रोडिगल सन, फिर sleep of reason, John Avery at Jardin de Paris, फिर देन लास्ट हो जाएगा स्क्रीम। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी टू, छापा चित्रण में प्रयुक्त मशीन का सही क्रम चुनिए। तो इसका राइट आंसर है सेकंड, यानी कि सबसे पहले होगा ब्लॉक प्रिंटिंग, फिर होगा मशीन, फिर एचिंग प्रेस मशीन, फिर litho press machine, the last आ जाएगा राउटिंग मशीन। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें सिक्सटी थ्री की, तो प्रसिद्ध छापा चित्रकारों के उल्टे क्रमानुसार चुनिए। तो इनके डेट ऑफ बर्थ से हम इनके उल्टे क्रमानुसार लगाएंगे। तो इसका राइट आंसर है first, first is the right answer, जिसमें हो जाएगा सबसे पहले विलियम होगार्थ। विलियम होगार्थ का डेट ऑफ बर्थ है सोलह सौ सत्तानवे, फिर रेम्ब्रांट सोलह सौ छः, फिर ओटावियो लियोनी इनका हो जाएगा पंद्रह सौ अठहत्तर, फिर द लास्ट है मिसाइल एल्गो ऑल्गेमुट, तो ऑल्गेमुट का हो जाएगा चौदह सौ चौंतीस। तो ये हो गया उल्टे कालक्रम में। सबसे अगर हम सीधे कालक्रम में देखते हैं तो सबसे पहले ये होता ओल्गेमुट, उसके बाद हो जाता लियोनी, फिर हो जाते रेम्ब्रांट, फिर हो जाते होगार्थ। लेकिन हमें उल्टे कालक्रम में लगाना है तो सबसे पहले होगार्थ, फिर रेम्ब्रांट, फिर लियोनी, फिर ऑल्गेमुट। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी फोर, निम्नलिखित को छापा चित्रण की सामग्री के रूप में कास्ट के प्रयोग को उनके विकास के क्रम व्यवस्थित कीजिए। तो इसका राइट आंसर है सेकंड। सबसे पहले हो जाएगा impression of natural texture of wood, फिर है वुड स्क्रैचिंग, फिर है वुड कट, लास्ट है वुड इंग्रेविंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित चित्रकारों को आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। आरोही क्रम में यानी कि बढ़ते क्रम में। अगर यहाँ पे पूछता अवरोही क्रम में तो हो जाता घटते क्रम में। तो यहाँ क्वेश्चन है आरोही क्रम में चित्रकारों को लगाना है, तो सबसे पहले हम लगा लेंगे चित्रकारों को आरोही क्रम में। तो इसका राइट आंसर है थर्ड। तो इसको हम डेट ऑफ बर्थ लगा लेते हैं। जतिन दास, जतिन दास का है उन्नीस सौ इकतालीस, विवान सुंदरम उन्नीस सौ तिरालीस, अनुपम सूद उन्नीस सौ चौवालीस, फिर जय झरोटिया उन्नीस सौ पैंतालीस। Third is the right answer. इसको नोट भी करते चलिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी सिक्स, निम्नलिखित चित्रों को सही कालक्रमानुसार चुनें। तो इसका राइट आंसर है थर्ड। सबसे पहले हो जाएगा वर्जिन ऑफ रॉक्स, फिर द टेम्पेस्ट, फिर स्कूल ऑफ एथेंस, फिर होगा last judgement. Virgin of the Rocks किसका है? लियोनार्डो दा विंची का। फिर द टेम्पेस्ट, द टेम्पेस्ट जॉर्जियोन, फिर है the school of Athens Raphael का, फिर देन लास्ट है the last judgement Michelangelo. Next question है सिक्सटी सेवन, निम्नलिखित चित्रों को उनके काल क्रमानुसार सही क्रम चुनें। इसका राइट आंसर है थर्ड। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी एट, निम्नलिखित कलाकारों को अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो इनके डेट ऑफ बर्थ से हम इनको व्यवस्थित कर लेंगे। तो सबसे पहले फ्रांज क्लाइन, तो फ्रांज क्लाइन का है उन्नीस सौ दस, फिर एरिक हैकल अठारह सौ तिरासी, फिर जॉर्जियोन सिरिको अठारह सौ अट्ठासी, फिर मार्क शगल, तो इनका हो जाएगा अठारह सौ सत्तासी। तो अवरोही क्रम में कोई भी ऑप्शन राइट नहीं है, तो हम इनका आरोही क्रम में ही कालक्रम लगा लेंगे, जिसमें से राइट आंसर हो जाएगा आपका थर्ड। सबसे पहले एरिक हैकेल यानी कि अठारह सौ तिरासी, फिर है मार्क शगल अठारह सौ सत्तासी, फिर है जॉर्जियोन सिरिको अठारह सौ अट्ठासी, द लास्ट आ जाएगा फ्रांज क्लाइन यानी कि उन्नीस सौ दस। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें सिक्सटी नाइन की। सिक्सटी नाइन है मल्टी मल्टीलिंगुअल सॉफ्टवेयर को उनके आने के क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर्थ, यानी कि क्वाड एक्सप्रेस, एडोब फोटोशॉप, फिर है एडोब इन डिज़ाइन, फिर है एडोब क्रिएटिव क्लाउड। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी, अग्रणी समाचार पत्रों को उनके बिक्री के क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट, यानी कि सबसे पहले दैनिक जागरण कानपुर, फिर दैनिक भास्कर भोपाल, फिर हिंदुस्तान नई दिल्ली, फिर Times of India Mumbai. Next question है सेवेंटी वन, निम्नलिखित को उनके टर्नओवर के क्रम में व्यवस्थित करें। तो इसका राइट आंसर है फोर्थ, जिसमें ओमनीकॉम ग्रुप न्यूयॉर्क, फिर डेंसियो टोक्यो, W P D group London, फिर है पब्लिसिस ग्रुप पेरिस। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें सेवेंटी टू की, निम्नलिखित सबसे प्रभावशाली सर्वकालीन फोटोग्राफिक चित्रों को कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। तो इसका राइट आंसर है सेकंड, जिसमें वीजे वीजेडे किस्म in Times Square, the burning monk, फिर द टेरर ऑफ वॉर, फिर स्टार्विंग चाइल्ड एंड वल्चर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी थ्री, निम्नलिखित में से गोथिक कैथेड्रल का सही कालक्रम चुनिए। तो इसका राइट आंसर है सेकंड। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी फोर, निम्नलिखित में से पिकासो की पेंटिंग का सही कालक्रम चुनिए। तो पिकासो की पेंटिंग का सही कालक्रम है third is the right answer. सबसे पहले ब्लू न्यूड, फिर लार्ज बेदर, फिर एक्रोबेट, देन लास्ट आ जाएगा ग्वर्निका। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी फाइव, खजुराहो की मंदिरों का सही कालक्रम चुनिए। तो इसका राइट आंसर है फर्स्ट, सबसे पहले चौंसठ योगिनी, फिर लक्ष्मण मंदिर, फिर पार्श्वनाथ, देन लास्ट आ जाएगा कंदरिया महादेव मंदिर। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी सिक्स, निम्नलिखित भारतीय इस्लामिक स्मारकों का सही क्रम चुनिए। तो इसका राइट आंसर है फर्स्ट, यानी कि सबसे पहले कुतुब मीनार, जहाज महल, ताजमहल, गोल गुंबद। तो इनके हम डेट से लगा लेंगे इनका कालक्रम। तो सबसे पहले कुतुब मीनार यानी कि इनकी स्थापना वर्ष है ग्यारह सौ निन्यानवे, फिर है जहाज महल चौदह सौ पचास, फिर है ताजमहल सोलह सौ बत्तीस, लास्ट है गोल गुंबद यानी कि सोलह सौ पचास। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें सेवेंटी सेवन की, निम्नलिखित मूर्तियों को सही कालक्रम चुने। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर्थ, यानी कि सबसे पहले द थिंकर, फिर संथाल फैमिली, फिर मामन, देन लास्ट आ जाएगा क्लाउड गेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी एट, ब्रोंज कास्टिंग का सही क्रम चुनिए। तो इसका राइट आंसर है सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें सेवेंटी नाइन की, निम्नलिखित चित्रकारों को सही कालक्रम व्यवस्थित करें। तो इसका राइट आंसर है डी, यानी कि इनके डेट ऑफ बर्थ से हम इनके कालक्रम लगा सकते हैं। तो सबसे पहले हो जाएगा राम किंकर बैज यानी कि 1906, फिर है धनराज भगत 1916, फिर राघव कनेरिया 1936, फिर रजनीकांत पांचाल 1969। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है 80, निम्नलिखित धातुओं को उनके नीचे से ऊपर की ओर गलनांक तापमान के अनुसार सही क्रम चुनिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट, यानी सबसे पहले सीसा, फिर जिंक, फिर मैग्नीशियम, देन लास्ट आ जाएगा चांदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 81, अभिकथन है। ए है अन्य छापा चित्रण प्रतिक्रियाओं के सापेक्ष लिथोग्राफी में अत्यधिक नमी की आवश्यकता होती है क्योंकि चूना पत्थर का सतह ग्रीस के लिए जल प्रतिरोधक और असंवेदी होता है। तो इसका राइट आंसर है फर्स्ट, यानी कि ए सही है और आर गलत है।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें 82 की, तो विस्कोसिटी कलर प्रिंटिंग एक ही प्लेट से अनेक रंगों के प्रिंट के निर्माण को सुगम करता है। बिल्कुल सही है, क्योंकि इस प्रक्रिया में छापा लेने के लिए भारी रोलर का प्रयोग किया जाता है। तो इसका राइट आंसर है ए, यानी कि ए सही है किंतु आर गलत है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, छापा चित्रकला निर्माण का मूल ग्राफिक कला में है क्योंकि छापा चित्रकला पृथक होकर दृश्य अभिव्यक्ति की दिशा में बढ़ा। तो इसका राइट आंसर है थर्ड, यानी कि ए और आर दोनों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 84, एक प्रिंटिंग प्रेस के प्लेटेन के ऊपर छपाई के पूर्व ऊनी नमदा का फलक रखा जाता है क्योंकि बेहतर छाप के लिए नमदा कागज हेतु कुशल का काम करता है। तो इसका राइट आंसर है थर्ड, ए और आर दोनों सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 85, मंजीत बावा के चित्रों में पारस्परिक विषय वस्तु और प्रतीकों का समन्वय है क्योंकि समस्त पारस्परिक कलाएं प्रतिमा विज्ञान का प्रतिबिंब है। तो इसका राइट आंसर है फर्स्ट, ए सही है किंतु आर गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य अपने नैसर्गिक मनोभावों को बाह्य जगत पर थोपता है क्योंकि मनुष्य की अतृप्त इच्छाएं उसे सौंदर्य परक सृजन की दिशा में ले जाती है। ये बिल्कुल सही है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर्थ, ए और आर दोनों सही हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है 87, संग्रह संग्रहालय की संकल्पना दुर्लभ और सांस्कृतिक स्वरूप्यता की वस्तुओं का भंडारण और प्रदर्शन करना है, किंतु इन दुर्लभ वस्तुओं पर बाजार की शक्तियों के प्रभाव ने संग्रहालय के महत्व को गौण कर दिया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर्थ, यानी कि ए और आर दोनों सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 88, जे स्वामीनाथन की कला को लोक कला के रूप में परिभाषित किया जा सकता है क्योंकि लोक कलाएं स्पष्ट रेखाओं और मूल रंगों का समन्वय है। तो इसका राइट आंसर है सेकंड, यानी कि ए गलत है और आर सही है। फिर नेक्स्ट है 89, फोटोग्राफी के आविष्कार ने कला में क्रांति ला दी। अर्नेस्ट ग्रॉम्ब्रिक ने फोटोग्राफी की को आधुनिक कला के विकास के जनक के रूप में देखा क्योंकि फोटोग्राफी किसी भी चित्रकारी की भांति विषयनिष्ठ और मनोभावनात्मक हो सकता है। तो इसका राइट आंसर है सेकंड, यानी कि ए और आर दोनों सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें 90 की, तो किसी भी कारपोरेट का सुप्रति किसी भी भाषा में उसकी बात कहता है। परिवर्तनशील परिभाषाओं के संदर्भ में मार्क उपयोगी कैच ऑल यानी कि सर्वग्राही के रूप में लोकप्रिय हो गया। तो इसका राइट आंसर है थर्ड, ए और आर दोनों सही है किंतु आर ए के लिए तर्क नहीं है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है 91, ब्रांडिंग के परिष्कृत दृष्टिकोण ने एप्पल को 21वीं सदी के घर घर में ज्ञात नाम के रूप में स्थापित कर दिया है, क्योंकि बाइबिल से सर आइजैक न्यूटन और उससे भी आगे विनम्र एप्पल ने डिजाइन संस्कृति पर अमिट छाप छोड़ी है। तो इसका राइट आंसर है सेकंड, यानी कि ए सही है किंतु आर गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 92, इस कम, इस समय कंप्यूटर डिजाइन क्रियाकलाप के प्रत्येक पहलू का निष्पादन करता है, किंतु डिजाइनरों का सदैव इस पर नियंत्रण होना चाहिए, क्योंकि इस चीज को डिजाइनर करता है जो कंप्यूटर नहीं कर सकता, वह है सोचना। तो इसका राइट आंसर है फोर्थ, यानी कि ए और आर दोनों सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें 93 की, अमूर्त कला बाह्य जगत के निरूपण के अस्वीकारोक्ति को निर्देशित करता है, क्योंकि अमूर्त कला सौंदर्यपरक मनोभावों को उत्पन्न करने में सक्षम विशुद्ध आकारों और रंगों की व्यवस्था के रूप में चित्रकला और मूर्तिकला की परिकल्पना करता है। तो इसका राइट आंसर है फर्स्ट, यानी कि ए और आर दोनों सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 94, ग्रीक कला से ही कलाएं अनुकरणात्मक और उत्पाद में विभक्त थीं। दोनों के लिए कौशल की आवश्यकता होती है, किंतु अनुकरण की प्रवृत्ति सुख के लिए प्रकृति की नकल करने की होती है, जबकि उत्पादक का आशय उपयोगिता की ओर होता है। तो इसका राइट आंसर है सेकंड, यानी कि ए और आर दोनों सही हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है 95, बुद्ध ने स्वयं कभी भी अलौकिक दावे नहीं किए, उन्होंने सचमुच शाश्वत आत्मा के विचार को अस्वीकार किया। तो इसका राइट आंसर है फर्स्ट, यानी कि ए और आर दोनों सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें 96, घनवाद एक आंदोलन है जो जानबूझकर स्थान बदलने तथा परिप्रेक्ष्य के उन्मूलक के लिए शुरू किया गया। घनवाद आकार और चित्रमय स्थान के जटिल संगठन से निपटने के बौद्धिक निरूपण पर आधारित था। तो इसका राइट आंसर है फोर्थ, यानी कि ए और आर दोनों सही हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 97 लोग सतीश गुजराल को एक मूर्तिकार के रूप में नहीं सोचते हैं, किंतु उन्होंने अपनी आकृतियों की त्रिआयामी आकारों में संकल्पना की है। वह बंध मुक्त, बंधन मुक्त रहना चाहते थे जो आयामों में संभव नहीं है। तो इसका राइट आंसर है फोर्थ, यानी कि ए और आर दोनों सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 98 बृहताकार स्मारकीय मूर्तियों के मापन के उद्देश्य से मैकेट आवश्यक है। लाइफ साइंस, लाइफ स्टडी के उद्देश्य के लिए भी मैकेट आवश्यक है। तो इसका राइट आंसर है सेकंड, यानी कि ए सही है किंतु आर गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 99 ब्रॉन्ज मूर्ति पर पतीना आवश्यक है क्योंकि कालांतर में सतह का रंग बदलता है। सतह पर विशेष रसायन की प्रतिक्रिया ब्रॉन्ज की संरचना पर निर्भर करता है। तो इसका राइट आंसर है सेकंड, यानी कि ए और आर दोनों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें हंड्रेड, यानी कि लास्ट क्वेश्चन की, तो सिरेमिक्स फायरिंग के लिए सामान्यतः ड्राउन ड्राफ्ट फॉर्नेट का प्रयोग किया जाता है क्योंकि यह चैम्बर में समान तापमान बनाकर रखता है। आर है drowned draft furnace Dogra casting में वैक्स के बर्न आउट में भी आवश्यक है। तो इसका राइट आंसर है फोर्थ, यानी कि ए सही है किंतु आर गलत है। I hope आपको मेरे वीडियो पसंद आई होगी, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल है, क्योंकि ईयरली क्वेश्चन नेट के ज़रूर पूछे जाते हैं, चाहे जितने भी क्वेश्चन हो, हर एक ईयर से एक क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है। तो मेरी वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि मैं जितनी भी ईयरली क्वेश्चंस या जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाऊंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगे। तो अब मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.